नमस्कार दोस्तों, paisa to banega में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखो, इस वीडियो में हम सिर्फ बात करेंगे पांच ऐसी कैंडलस्टिक पैटर्न जो बहुत ही कॉमन है, बहुत ही पॉपुलर है, बट फिर भी बहुत ही रियलिस्टिक है और बहुत ही इफेक्टिव है आपके trading में। अब सबसे बड़ा डिस्क्लेमर मैं आपको दे देता हूं, क्यों हमारे साथ ऐसा कई बार होता है कि दुनिया भर की 100-200 पैटर्न कैंडलस्टिक की देख लो, हजारों ऐसे कोर्सेज के वीडियो देख लो, फिर भी हम प्रॉफिट नहीं बना पाते। मैं खुद इस फेज से गुजर चुका हूं कि यार मैंने तो काफी सारा सीखा है, प्रॉफिट क्यों नहीं बन रहा है। उसका एक बहुत बड़ा रीजन ये है, जैसे कि यहाँ पे एक हैमर पैटर्न है, राइट, इस तरीके की एक हैमर पैटर्न है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग रट्टा मार लेते हैं, ये हैमर पैटर्न आई मतलब ये बुलिश ट्रेंड ही होगा। बट हम ये मिस आउट कर जाते हैं कि अभी ऑनगोइंग मार्केट में ट्रेंड कौन सा चल रहा है, ये हैमर पैटर्न कहाँ पे बन रही है, ये क्यों बन रही है, ये डेली टाइम फ्रेम पे बन रही है, वीकली पे बन रही है, 4 आवर्स के टाइम फ्रेम पे बन रही है, 15 मिनट के टाइम फ्रेम में बन रही है। ये काफी सारी चीजें हम भूल जाते हैं और हम आंख बंद करके एक रट्टा रट्टा या नॉलेज हम फॉलो करने लगते हैं। वही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। अभी मैं चार्ट में आके एक चीज आपको बताता हूं, ये बैंक निफ्टी का चार्ट है। बैंक निफ्टी का ये 15 मिनट का चार्ट में 4 आवर्स में मैं कन्वर्ट कर देता हूं, ठीक है। 4 आवर्स के चार्ट पे एक चीज आप प्लीज ऑब्जर्व करो, यहाँ पे क्या हो रहा है। बैंक निफ्टी ने अच्छा खासा यहां से एक अप मूवमेंट दिया था, काफी अच्छा मूवमेंट, ठीक है। अब क्योंकि कंटिन्यूअसली ये अप जा रहा है, ये 4 आवर का चार्ट है, 4 आवर्स, एक एक कैंडल 4 आवर को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। अब ये तीन कैंडल देखो, तीन कैंडल, ये तीनों कैंडल कौन सी है, दोजी है, देखा दोजी। दोजी कैंडल क्या बताती है, इनडिसीजन बताती है, इनडिसीजन बताती है, ठीक है। किसी के हाथ में पावर नहीं है। ये तीनों कैंडल का ऑलमोस्ट हाई सेम है, लगभग 5 25 50 पॉइंट का फर्क रहेगा, पर जैसे ये तीनों कैंडल का लो टूटा, ठीक है, ठीक है, मार्केट ने ट्रेंड चेंज किया और पूरा ये मार्केट यहां तक नीचे आया, ठीक है। अब ये तीनों कैंडल कहां पे फॉर्म हुई, ये अच्छा खासा मूवमेंट देने के बाद, अच्छा क्या यहां कहीं पे तीन कैंडल आई, क्या यहां कहीं पे आई, क्या यहां कहीं पे आई, नहीं आई। तो ये एक यूनिक चीज हुई कि तीन कैंडल, मतलब मार्केट डिसाइड नहीं कर पा रहा था, उसके हाथ में पावर नहीं था, किसी के हाथ में पावर नहीं था। अल्टीमेटली जब इसका लो ब्रेकआउट हुआ तो वो लो किसमें, किसके हाथ में होगा, सेलर के हाथ में, ठीक है। सो आपको इस तरह से सोचना है कि भाई मार्केट एक अच्छा खासा अप ट्रेंड में था, तीन तीन दोजी कैंडल बन रही है चार चार घंटे की, मतलब बारह आवर्स, बारह आवर्स में कोई डिसीजन नहीं निकल रहा है, उसके बाद एक लो नीचे की तरफ जा रहा है, अंडरस्टैंड। ये काफी सारी चीजें हम सीखना बंद कर देते हैं, इसके वजह से ही रट्टा रट्टा ज्ञान हमें काम नहीं आता।
राइट। यही हमें सीखना है। तो मैं आपको जो पांच पैटर्न बता रहा हूँ ना, एकदम नॉर्मल है, जो आपको कहीं पे भी मिल जाएगी, बट मैं सिर्फ इसके सेंटिमेंट आपको सिखाऊंगा। सबसे पहली जिसको बोलता है king of the stock market, जिसका नाम है दोजी कैंडल। दोजी कैंडल दिखेगी कैसे? ऐसी। इसका मतलब क्या हुआ? इनडिसीजन है। इसका मतलब हुआ है कि बायर और सेलर कोई डिसाइड नहीं कर पा रहे, यहाँ पे कंफ्यूजिंग में है, इनडिसीजन में है। तो ज्यादातर इस चीज को कहाँ होना चाहिए? जैसे कि यहाँ पे एक अप ट्रेंड था, फिर डाउन ट्रेंड आने वाला हो, ठीक है। तो जब एक अप ट्रेंड खत्म होता है, कोई चीज खत्म होती है, ठीक है, वहां वहां पे जब इनडिसीजन होता है कि क्या अभी मार्केट को और ऊपर ले जाए, नहीं ले जाए, काफी सारी चीजें होती है, तब दोजी कैंडल आती है। अब ये दोजी कैंडल को कब देखना है? इसको देखना है वीकली के टाइम फ्रेम में, इसको देखना है डेली के टाइम फ्रेम में, और इसको देखना है फोर आवर के टाइम फ्रेम में। आप ये नहीं कर सकते कि यार मेरे को बैंक निफ्टी में ट्रेड करना है, मैं तो पंद्रह मिनट में चार्ट के देख के दोजी कैंडल देखता हूं, ये मतलब इससे लॉस ही होगा। पंद्रह मिनट का इनडिसीजन आपके क्या काम आने वाला है, ठीक है। मैं इंट्राडे के लिए भी फोर आवर का चार्ट देखता हूं कि कहां पे क्या हो रहा है, क्योंकि मुझे सेंटिमेंट ढूंढने हैं। जरूरी नहीं कि उस चीज पर मैं ट्रेड लेना हो, पर देखो यहाँ पे ये जो सेंटिमेंट चेंज हुआ ना, so I understand that is the start of weakness, इतना मुझे पता चल गया। तो मेरे माइंड में थोड़ा प्रोबेबिलिटी पुट की तरफ जाएगा, करेक्शन की तरफ जाएगा। फिर मैं इंट्राडे में अपनी स्ट्रेटेजी के हिसाब से देखूंगा कि क्या वो वन आवर का लो तोड़ रहा है। तो यहाँ पे अगर आप पंद्रह मिनट का चार्ट देखो तो अभी काफी सारे टाइम वो हाई सर्वाइव कर ही नहीं पा रहा है, हाई सर्वाइव कर ही नहीं पा रहा है। या तो दोपहर से नीचे आएगा, या तो सुबह सुबह से नीचे आएगा, या तो ऊपर जाके नीचे आएगा। क्यों? क्योंकि एक बहुत बड़ा ट्रेंड एंड हुआ है, थोड़ा करेक्शन मार्केट में आया है। सो आपको उस तरीके से देखना है ये कहां पे क्या है। आप ऐसा नहीं कर सकते मैंने पंद्रह मिनट के चार्ट पे दोजी कैंडल देख ली, ऐसा नहीं होता है। दोजी कैंडल हमेशा वीकली चार्ट पे देखो, जैसे कि कोई एक वीक बैंक निफ्टी का निफ्टी का ऐसा दिख रहा है, मतलब बहुत बड़ी बात है कि पूरे वीक कुछ ज्यादा किसी के फेवर में नहीं गया। तो अब इसका जो हाई है वीकली और इसका लो है उस पर नजर रखो ना। अभी जो जीतेगा वो हाई या लो निकाल के जाएगा, तो उस तरफ जाना है मार्केट को। ये काफी सारे ट्रेडर समझते नहीं है, या तो उनको कभी समझाया नहीं जाता। सो दोजी कैंडल में भी मास्टरी आने में टाइम लगता है। उसके बाद वाली कैंडल देख लेते हैं जिसका नाम है हैंगिंग मैन। हैंगिंग मैन मतलब जो सुसाइड कर रहा होता है। अब इसका क्या मतलब हुआ, इसकी कैंडल कुछ इस तरीके से बनेगी जिसका वीक बहुत बड़ा होगा और ऊपर की तरफ इस तरह से होगा, ठीक है। अब ये हैंगिंग मैन रेड कैंडल ज्यादातर जब ट्रेंड खत्म होगा और सेलर जब हावी होंगे तब ये आएगा कि हाँ अब पावर पूरा सेलर की तरफ चला गया है, अब मार्केट में सेलिंग आने वाला है। तो हमें जैसे कि अप ट्रेंड चल रहा हो मार्केट में, और क्या वहां पे कंसोलिडेशन हो रहा है, क्या वहां पे करेक्शन आने वाला है, ये सब चीजों में हम ढूंढेंगे, दोजी कैंडल ढूंढेंगे, हैंगिंग मैन कैंडल ढूंढेंगे, तो पता चलेगा इसका हाई कितना नजदीक है दूसरी ग्रीन कैंडल से। ये ढूंढेंगे हम कि भाई इसके आगे इसको क्यों जाने नहीं दिया। और फिर जब उसका लो ब्रेक होता है तब मजा आता है कि हाँ भाई, राइट। सो अंडरस्टैंड के हैंगिंग मैन मतलब पूरा पावर चला जा रहा है सेलर के हाथ में, ना कि बायर के हाथ में। और ये जनरली होगा कब होगा कि जब मार्केट में मार्केट अप जा रहा होगा, एक करेक्शन आ रहा होगा, या तो मार्केट क्रैश होने के कगार पे होगा, राइट। ज्यादातर मैं करेक्शन वर्ड ही यूज करता हूँ, क्रैश वर्ड तो मतलब साल तीन चार साल में एक बार आता है, तो वो एक फेवरेटेबल चीजें नहीं है, बट अंडरस्टैंड कि ये किस तरह से वर्क करता है, ठीक है। उसी तरह से हम अपने चार्ट में भी दो तीन एग्जांपल देखेंगे, no need to worry about it. उसी के भाई ये हो गया बुलिश हैमर, ठीक है। तो बुलिश हैमर कब आता है कि जब डाउन ट्रेंड खत्म होने आता है, अब जब मार्केट को ऊपर जाना होता है तब बुलिश हैमर आता है। यहां पे हमारा थिंकिंग क्या होता है कि यहां पे बायर्स के हाथ में बाजी चली जाएगी। अभी थोड़े टाइम के लिए कलर पे फोकस मत करो कि रेड कलर की ग्रीन कैंडल है, ये सब बहुत रटा रटाया ज्ञान है। हमें फोकस करना है कि कौन सी कैंडल कब बन रही है। डाउन ट्रेंड में अचानक हमें ऐसी कैंडल दिख जाए, इसका मतलब है कि धीरे धीरे पावर का शिफ्टिंग हो रहा है बायर्स की तरफ। सो लेट्स वेट कि इसका हाई निकाल सकता है कि नहीं निकाल सकता मार्केट, ठीक है। सो वो मजा आता है वो चीजें डिटेक्ट करने के लिए कि ये कैंडल कहां बन रही है, उस हिसाब से हमें देखना है, उस हिसाब से हम चीजों को पहचाना है। तो जैसे कि वीकली ऐसी कैंडल मिल जाए, डेली ऐसी कैंडल मिल जाए, तो हमें पता चलता है कि इसका हाई या लो ब्रेक होगा तो उस तरफ मार्केट जाने के ज्यादा चांसेस है। हम यहाँ पे एक्यूरेसी की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे हम प्रोबेबिलिटी की बात कर रहे हैं, अनुमान की बात कर रहे हैं। ऐसा होगा ही ऐसा जरूरी नहीं है, इसीलिए तो हमें और भी एक दो कैंडल का सहारा लेना पड़ता है। यस, उसके बाद वाली कैंडल आती है बुलिश एनगल्फिंग। बुलिश एनगल्फिंग मतलब क्या कि हमारे पास एक छोटी सी एक रेड कैंडल होगी जिसको स्पिनिंग कैंडल बोल सकते हो, इवन कई बार दोजी कैंडल भी होती है, नॉर्मल कैंडल भी होती है, पर एक छोटी बॉडी वाली कैंडल होती है हमारे पास। जनरली वो रेड कैंडल होती है जनरली, और उसको पूरा ढक देने वाली एक कैंडल होती है जिसकी बहुत अच्छी बॉडी होती है और ये ग्रीन कलर की होती है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या था कि यहाँ पे रेड कैंडल में क्या हुआ था कि यहाँ पे धीरे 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 सेलर का जो पल्ला है सेलर्स का वो कम हो रहा था। सबसे पहले तो ये इंडिकेशन मिला, और बाद में बायर्स हावी हो गए, बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल दे दी। तो हमें यहाँ पे पावर शिफ्टिंग देखना है कि भाई ट्रेंड डाउन जा रहा था जा रहा था, अभी ये जो कैंडल आई ऑलरेडी उसमें ऐसा था कि सेलर का पल्ला कम हो गया, ये एक बात हुई, और अभी बायर्स ने एकदम डोमिनेट कर लिया। जैसे कि होता है ना कि मैच एक्चुअली ऑस्ट्रेलिया के हाथ में था, हाथ में था, अचानक ऑस्ट्रेलिया के हाथ में से निकलता है और इंडियन बैट्समैन बाजी मार लेते हैं। तो ये भी डाउन ट्रेंड खत्म होता है तब आता है, या तो ट्रेंड में पूरा शिफ्टिंग अचानक आ जाता है तब आता है। तो ये भी आप देखो कि ये डेली चार्ट पे देखो, आप फोर आवर्स के चार्ट पे देखो तब ज्यादा इसको मजा आएगा। पंद्रह मिनट के चार्ट पे इतना ज्यादा मत देखो। हाँ, वन आवर के चार्ट में इसको देख सकते कि भाई एक जो रेड कैंडल थी इस तरह से हुई, फिर ग्रीन कैंडल इस तरह से हुई, तो ये एक घंटा में पावर रिड्यूस हुआ सेलर का, दूसरे घंटे में बायर्स के हाथ में पावर आ गया, तो अब मार्केट ऊपर जाएगा। अंडरस्टैंड? उसी तरह से बेरिश एंगल्फिंग, बेरिश एंगल्फिंग में क्या होगा, अप ट्रेंड के बाद ये आएगा जब पावर सेलर के हाथ में शिफ्ट होगा। तो पहले एक रेड कैंडल आएगी छोटी सी बॉडी वाली, वहां पे पता चलेगा कि बायर्स का पावर कम हो रहा है, और उसके बाद बहुत बड़ी बॉडी वाली एक रेड कैंडल आएगी जहां पे पता चल रहा है कि सेलर्स अभी डोमिनेट हो रहे हैं, राइट, उल्टा हो रहा है यहाँ पे, बाद में पूरा एक डाउन ट्रेंड चालू होगा। इसको भी आप फोर आवर्स में देखो, वन आवर में देखो, वीकली में देखो, डेली में देखो, अंडरस्टैंड कि मार्केट का बिहेवियर क्या कहना चाहते हैं और क्या नहीं कहना चाहता है। उसी तरह से एक बोनस मतलब एक्स्ट्रा मैं सिखा देता हूं जिसको बोलते हैं मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार, ठीक है। मॉर्निंग स्टार कब आएगा, जैसे कि हम अच्छी सुबह की शुरुआत करते हैं, मतलब पॉजिटिव चीज होगी, राइट, कि डाउन ट्रेंड आ रहा है, डाउन ट्रेंड आ रहा है, उसमें से एक रेड कैंडल होगी, मतलब अभी भी यहाँ पे सेलर है पावर में। फिर यहाँ पे ग्रीन कैंडल होगी, मतलब अभी बायर पावर में है पर इतने पावर में नहीं है क्योंकि छोटी बॉडी है। अब ये एक बहुत बड़ी बॉडी होगी, तो क्या होगा बताए, पहले पावर सेलर के हाथ में, फिर वो पावर घट के बायर के हाथ में चला गया और ये बहुत बड़ा बायर के पावर में हाथ में आता है। एक इवेंट, दूसरा इवेंट और तीसरा इवेंट। ये बहुत काम की चीज है जब बहुत बड़ा ट्रेंड शिफ्टिंग मार्केट में होता है। अब उससे उल्टा इवनिंग स्टार मतलब डार्कनेस की शुरुआत। सो भाई पहले पावर किसके हाथ में था, बायर के हाथ में, फिर छोटा सा पावर चला गया सेलर के हाथ में और बाद में बहुत बड़ा पावर आया सेलर के हाथ में। अगेन मेजर ट्रेंड शिफ्टिंग, ठीक है। ज्यादातर वीकली बेसिस पे ऐसी कैंडल देखने को मिले तो मजा आता है, पूरा मार्केट का मूड पता चल जाता है, राइट। तो मैंने यहाँ पे पूरे आपने देखा, मुझे पावर शिफ्टिंग के व्यू पॉइंट से मैंने आपको समझाया कि पावर किस तरह से शिफ्ट होता है, पल्ला किसका भारी रहता है, हमें वो देखना है। अब हम आ जाते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट में, हम रेंडमली ही काफी सारी चीजें देखने की अगर ट्राई करते हैं तो पहले मैं एक वीकली चार्ट लेता हूं। अब आप पैटर्न्स के नाम भी भूल जाओ, हमें रट्टा नहीं मारना है कि पैटर्न्स कौन सी है, हमें सिर्फ देखना है कि मार्केट में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। हम अगर देखना शुरू करेंगे ना तो हमें पता चल जाएगा। देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है एक छोटी सी एक स्पिनिंग या तो दोजी कैंडल, जो भी बोलना है उसको बोलो। यहाँ पे आइए, ये वीकली कैंडल है, देखो आप समझो पहले, ठीक है, रट्टा मत मारो कि क्या काफी लोग अरे सर इसको स्पिनिंग कैंडल बोलेंगे अब इसको दोजी, ऐसा नहीं। आप देखो कि ये जो वीकली कैंडल थी, एक वीक चला गया था और मार्केट में कुछ ज्यादा मूवमेंट नहीं थी, राइट। इसके बाद ये इसका हाई है और इसका लो है, ठीक है। जब इनडिसीजन था, कंफ्यूजन था, कोई किसी के हाथ में पावर लेना देना नहीं चाहता था, तब क्या हुआ, इसका हाई ब्रेक किया तो मार्केट कहाँ गया, राइट। अंडरस्टैंड कि क्या हो रहा है। और उसके पहले की कैंडल क्या थी आप वो समझो, रेड कैंडल थी, अच्छी खासी रेड कैंडल थी, ये भी अच्छी खासी रेड कैंडल थी, पूरा मार्केट डाउन ही आ रहा था यहाँ से, राइट। वीकली बेसिस पे क्या था, डाउन ही था, और वहां पे अचानक एक आ गई दोजी कैंडल और इसका हाई तोड़ा, तो मतलब इसके लो अगर तोड़ता तो सेलर के हाथ में बाजी जाती, हाई तोड़ा तो ही अप, अप, अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ ना, ये आप समझो। फिर यहाँ पे देखो ये पैटर्न देखो, अब इसको इन्वर्टेड हैमर बोल लो, कुछ भी बोल लो, यहाँ पे बात तो इतना पता चलती है ना कि भाई एक अप ट्रेंड था। अब अचानक एक ग्रीन, जो देखो यहाँ पे क्या हो रहा था, green candle green candle green candle, एक छोटी सी red candle, doji candle, green candle green candle green candle green candle green candle, ये वीकली में ये हो रहा है। और अचानक वहां पे ऐसा इन्वर्टेड एक हैमर आ जाता है। इसका मतलब क्या हुआ, ये उसका हाई बन गया, ये उसका लो बन गया। अगर सही में मार्केट को ऊपर जाना है तो उसका हाई तोड़ना चाहिए था ना, वो नहीं तोड़ा ना, उसका लो तोड़ा ना। क्या लो तोड़ने की जरूरत थी, नीचे आ गया मार्केट। समझ आपको आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? ये, ये सब चीजें आप महसूस करोगे ना तो आपको पता चलेगी कि भाई क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। ऐसा आपको डेली चार्ट में भी दिख जाएगा। ऐसा जरूरी नहीं है कि आप पैटर्न का रट्टा मार के ही देखो तो ही आपको मजा आएगा। देखो यहाँ पे ये जो दोजी कैंडल बनी है कितनी बड़ी बनी है, मतलब कितना मार्केट घुमा होगा पर अल्टीमेटली डिसीजन किसके हाथ में नहीं गया होगा। देखो ये वाली तो वही हाई था, अब जैसे ही लो ब्रेक किया देखो आया कि नहीं आया। So you have to understand कि ये दोजी बहुत पावरफुल चीज है। उसी तरह से जैसे कि वो होती है ना हैमर कैंडल हमें दिखाई दे देती है, जैसे कि अब मैं <coughs> थोड़ा वन आवर के चार्ट में भी चला जाता हूँ, उसमें भी अपने देखते हैं, ऐसा नहीं कि उसमें भी नहीं देखना है अपने को। काफी सारी चीजें यहाँ पे भी ट्राई करते हैं। देखो यहाँ पे भी दोजी हमें मिली है, एक मार्केट ट्रेंड पूरा चेंज हुआ है। थोड़ा हम अगर रिसेंटली भी चले जाए हमें को काफी सारी चीजें देखने को मिल जाएगी कि भैया क्यों मार्केट में ऐसा हो रहा है। देखो जब उसको डाउन जाना है you will see more inverted hammer candles. देखो ये ज्यादा ऐसी कैंडल आएगी, ज्यादा ऐसी कैंडल आएगी, मतलब कंसोलिडेशन वाला एरिया है। मुझे जिस एरिया में जब, जब उसको डाउन जाना होता है क्या होगा, दोजी कैंडल आ जाएगी, इन्वर्टेड हैमर आ जाएगा, ये इस तरीके की स्पिनिंग कैंडल, एकदम छोटी सी बॉडी वाली टॉप वाली कैंडल जिसको हैमर भी नहीं बोल सकते, ये जितनी ज्यादा आएगी वो मार्केट कंसोलिडेशन होगा, वो रेंज को तोड़ेगा मार्केट, या तो ऊपर या तो नीचे भागने वाला है, राइट। अब मैं ज्यादा इसको डीप में नहीं जाता हूं क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा, बट अंडरस्टैंड, देखो यहाँ पे एक वन आवर का चार्ट देखो, बहुत सिंपल कैलकुलेशन है। मार्केट अप खुला, राइट, गैप अप जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, गैप अप तो खुला, इंटरेस्टिंग थी, बट गैप अप के बाद जो वन आवर की कैंडल थी वो एक दोजी बन गई, मतलब इनडिसीजन। गैप अप के बाद इनडिसीजन आ रहा है एक घंटे में, मतलब आप सोचो कि मार्केट में नौ पंद्रह को मार्केट खुलता है, दस पंद्रह तक ये जो एक घंटे की कैंडल है गैप अप के बाद इनडिसीजन देती है, मतलब अब वो फंस गया, क्या करना है पता नहीं चल रहा है। अब जैसे वो इनडिसीजन का लो तोड़ता है, ये लो, तो कौन हावी होंगे यहाँ पे? सेलर होंगे। क्या हुआ, बहुत बड़ा मूव आया, राइट। सो अंडरस्टैंड यहाँ पे क्या हुआ था, ऑलमोस्ट सेम टाइम की आप दोजी कैंडल बोल सकते हो, थोड़ी बॉडी बड़ी है, बड़ी शौक है, बट यहाँ पे ऊपर का एक लेवल उसने तोड़ दिया, मार्केट ऊपर गया। सो अंडरस्टैंड कि मार्केट में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। ऐसा नहीं है रट्टा मार के नहीं बैठ जाना है कि भाई ये पैटर्न मतलब तो ऊपर ही जाएगा, ये पैटर्न मतलब तो नीचे ही जाएगा। हर एक चीज को समझो और मार्केट का बिहेवियर समझने के लिए आप वीकली फॉलो करो, डेली फॉलो करो, फोर आवर का चार्ट फॉलो करो, इंट्राडे के लिए भी फोर आवर का फॉलो करो, वन आवर का चार्ट फॉलो करो, क्योंकि हमें सेंटिमेंट पहचानने हैं। ट्रेड तो हम स्ट्रेटेजी और सेटअप के बेस पे लेंगे ना, सेंटिमेंट पहचानने के लिए कैंडलस्टिक देखी जाती है। ऐसा नहीं कि वही कैंडल पे ट्रेड लेना है। ट्रेड लेने के लिए तो हमारे पास स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, लॉजिक होना चाहिए, हमारे पास सिस्टम होना चाहिए, वो तो बहुत अलग बात होगी, राइट। सो आई होप कि देखो मैंने इसमें कुछ नया नहीं समझा है, बट मैंने सिर्फ पावर शिफ्टिंग का लॉजिक समझा दिया और आगे पीछे मैंने आपको समझा दिया कि क्या देखना है क्या नहीं देखना है। अब आप कोई भी आप कैंडलस्टिक पैटर्न लो, उसका एक समझो कि उसके पीछे का सार क्या है, इस तरीके से लाइफ में आगे आ जा सकते हैं, राइट। बाकी कोई भी गाइडेंस चाहिएगा तो मेरे साथ व्हाट्सएप में कनेक्ट रहना, अच्छे अच्छे वीडियो में मिलते रहेंगे। बाकी I wish you lots of love and happiness. Thank you, thank you very much.
दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी में ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हो, अगर आपका एम यह है कि आपको ऑप्शन में जीतना है, एक अच्छी इनकम या तो वेल्थ बिल्ड करनी है, बट मार्केट में आप TIPS से परेशान हो चुके हो, TIPS से थक गए हो, लोगों के लाखों करोड़ों के प्रॉफिट स्क्रीनशॉट का आपको कोई फायदा नहीं हो रहा है, आपको एक जेन्युइन और ऑनेस्ट गाइडेंस चाहिए जहां पे आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में काबिल बन के बाहर निकलो, तो हमने एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया है। हमने एक यूनिक Telegram चैनल स्टार्ट की है जिसका नाम है निफ्टी बैंक निफ्टी वीआईपी ट्रेडर्स, जिसकी फी बहुत ही रीजनेबल है कि कोई भी एक छोटा सा भी ट्रेडर ज्वाइन हो सकता है। यहाँ पे हम कोई भी TIPS प्रोवाइड नहीं करते, कोई भी प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट प्रोवाइड नहीं करते, बट हमारा फोकस होता है प्राइस एक्शन पे, मार्केट के डायरेक्शन में और उसके सेंटिमेंट पे। और मेन एम ये है ये चैनल का कि जितने भी ट्रेडर्स इसमें ज्वाइन हो रहे हैं, अगर वो तीन, छह, बारह महीने में अगर वो कैपेबल बन जाते हैं तो ये चैनल का एम अचीव हो जाएगा। तो अगर आप भी ऐसे ट्रेडर हैं जिनको TIPS या तो शॉर्टकट नहीं चाहिए बट आपको कैपेबल बनना है, तो आपको इस Telegram चैनल की लिंक यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। आप इसको बहुत आसान तरीके से ज्वाइन कर सकते हो।